गाइस आप सुने होंगे एक न एक दिन कि हर किसी का दिन आता है। आज वो दिन आ चुका है, लेबर का दिन आ चुका है, घर में काम करते उसका दिन आ चुका है, ऑफिस में जो काम करते हैं उसका दिन आ चुका है, ड्राइवर का टाइम आ चुका है। जो बोलते हैं ना अपना टाइम आएगा, चिंता मत करो भाइयों, साल में एक बार भी आता है, एक दिन भी आता है, लेकिन अपना टाइम आता है। मुंह मांगा पैसा मिलेगा, जितना भी मांगोगे पैसा मिलेगा, वो दिन है। ये दिन को जाने मत दो, वेस्ट मत करो। ये दिन में मुंह मांगा पैसा मिलता है। आप काम करो, काम के लिए बाहर निकलो, घर से निकलो। और ये टाइम ऐसा है कि हर सभी को मुंह मांगा पैसा मिलेगा। हमारे वीडियो में आप बने पूजा का एक साल बेसब्री से इंतजार होता है कि हर गरीब, हर लेबर, हर मजदूर के मुंह पर मुस्कुराहट लाता है कि जितने भी लोग हैं, नए लोग हैं, जिनको जॉब मिलता है, काम मिलता है, वो काम करते हैं।
दुर्गा रहिए।
और दुर्गा ही पूजा ऐसा है कि यहाँ पे जॉब को एक्सचेंज किया जाता है। पुराने लोग अपने गांव, अपने देश चले जाते हैं, नए लोग को काम में मिलता है, चांस मिलता है। तो यही Durga Puja वो टाइम है भाई, जितने भी बाहर से आदमी आने वाले हैं आप लोग, ये Durga Puja पूजा Durga Puja का इंतजार हो रहा था।
Durga के टाइम
Durga Puja आज वो आ गया, Durga Puja स्टार्ट हो चुका है। एक साल के बाद में हर गरीब, हर लेबर, हर ड्राइवर, हर मजदूर के मुंह में मुस्कुराहट लेकर के आता है कि Durga Puja में जितने भी लोग नए हैं, जिनको जॉब चाहिए, बाहर से आए हैं, सभी को यहाँ पर जॉब मिलता है। और Durga Puja में इतने ज़्यादा लोग का ज़रूरत होता है कि मिलना ही मिलना है, तो ये मौका मत छोड़ना अगर बाहर से आने के लिए सोच रहे हैं।
जितने भी
हमारे लेबर स्टाफ जितने भी काम करने वाले हैं, मजदूर क्लास के बाहर से जो भी आदमी आ रहे हैं, सभी को बोलना चाहिए यहाँ पर Durga Puja में ही ज़्यादा से ज़्यादा काम मिलता है। आप लोग आइए, यहाँ पे काम ढूंढिए, ज़रूर से ज़रूर आपको मिलेगा और ज़रूर काम Kolkata में जानते हैं आप, ये साल में जो Durga Puja का त्यौहार है बहुत धूमधाम से मनाया जाता है।
गाइस मिलेगा।
बहुत ही अच्छा पूजा होता है, बहुत ही अच्छा अच्छा पंडाल बनते हैं यहाँ पे। और जितने भी वर्कर है बाहर के, जो बंगाल के बाहर से हैं, Kolkata के बाहर से हैं, जो इंडिया में कहीं से भी आकर के यहाँ काम करते हैं, सभी भाई अपना अपना त्यौहार मनाने, पर्व मनाने के लिए, पूजा मनाने के लिए बाहर चले जाते हैं। और यहाँ आदमी का पड़ जाता है शॉर्टेज। जितने भी नए लोग होते हैं, जो नया ट्रेनिंग लेते हैं, जो गाड़ी चलाते हैं, अगर ड्राइवर ड्राइवरिंग करते हैं आप, तो जितने भी नए ड्राइवर होते हैं इसी पूजा में उनको चांस मिल जाता है नौकरी का। और पूजा भर नौकरी करके अपना हाथ भी साफ कर लेते हैं और अच्छा खासा सैलरी भी मिल जाता है। तो गाइस हमारे कमेंट में आप लोग बताइएगा कहाँ कहाँ से इंडिया में आप देख रहे हैं।
आपको मैं बता
बता दूं कि Durga Puja में जितने भी नए ड्राइवर हैं, वर्कर हैं, सभी को यहाँ पे जॉब मिलता है। जितने भी लेबर क्लास का आदमी है, सभी का काम बहुत ज़्यादा हो जाता है, आदमी का बहुत ज़्यादा डिमांड हो ड्राइवर हो, ड्राइवरिंग करना चाहते हैं Kolkata में आकर के, तो अच्छा खासा सैलरी भी मिलेगा।
अगर आप जाता है।
और ये आपका सही टाइम है आपको नौकरी मिलने का। अगर कहीं से भी आते हैं तो आपको चांस मिल जाएगा। अगर पूजा के बाद में एक महीने दो महीने में आते हैं, पूजा करके आते हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होगा यहाँ काम ढूंढने में। अभी जितना अभी जितने भी हैं बाहर के लोग हैं, नए लोग हैं सभी। तो गाइस आप लोग जानते होंगे दुर्गा पूजा में काम ज़्यादा से ज़्यादा मिलता है, बोनस का भी यहाँ टाइम रहता है, बोनस भी मिलता है और सैलरी बढ़ता भी है साल का। तो आपको जब अभी अगर आप दुर्गा पूजा में अगर नौकरी आपको मिलता है, अगर नौकरी लेते हैं तो आपको सैलरी बढ़ के भी मिलेगा, अच्छा खासा सैलरी मिलेगा, कम से कम बीस हज़ार के आसपास तो सैलरी होने वाला है। मत बैठे, आप लोग नौकरी ढूंढे, बहुत ज़्यादा आदमी का ज़रूरत है।
घर में आप
बस दो दिन में ही, तीन दिन में नौकरी आपको मिल जाने वाला। दुर्गा पूजा के बाद में चांस बहुत कम होता है कि इसलिए कि नौकरी में सभी सभी घर बाहर के आदमी जो घर गए हुए रहते हैं सभी वापस आ जाते हैं और यहाँ काम का चाप थोड़ा सा कम हो जाता है। लेकिन अभी ज़रूरत के टाइम में अगर आपको नौकरी नहीं ले पाए तो आपको साल भर फिर रुकना पड़ेगा काम के लिए। मिलता है बीच में लेकिन बहुत परेशानी से। इसी तरह का मैं वीडियो लाता रहता हूँ।
गाय से मिलता है।
हमारे चैनल में अगर नए वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। ड्राइवर या जॉब के बारे में सभी जानकारी मैं देता हूँ।